Hello all and welcome to Recognition IAS. Geography optional classes में हम लोग देख रहे हैं हमारी पेपर टू, और इस पेपर टू में बेसिकली जो टॉपिक डिस्कस हो रहा है वो है IndianGeography का इंडियन एग्रीकल्चर। इस इंडियन एग्रीकल्चर में लास्ट क्लास में हम लोगों ने एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी, रीजनलाइजेशन और एग्रीकल्चर बिजनेस के बारे में डिस्कस किया था। कंटिन्यू करेंगे आगे इसी को, और हम लोग आज देखेंगे थोड़ा सा रिवोल्यूशंस के बारे में, जैसे white revolution, pink revolution and all that, जितने भी रिवोल्यूशंस हैं। तो फटाफट शुरू करते हैं। Let us start, let us complete and let us crack. But before that, these are our contact details and these are other courses of Recognition IAS. These are study material, test series and advanced geography course जो स्टार्ट हो चुकी है, और आप ईमेल पर ईमेल करके अपने डाउट को पूछ सकते हैं या फिर वेबसाइट के थ्रू भी इसे एक्सेस कर सकते हैं। So this is the syllabus of agriculture and, uh, where we are going to discuss livestock resource and white revolution and aquaculture, sericulture, apiculture and poultry in today's lecture. बाकी जितने भी बचे हुए टॉपिक्स हैं, with the time, with the successive discussions, we will discuss all the detailed जो भी यहाँ पर कंटेंट है।
आज हम लोग देखेंगे बाकी जितने भी आपके अदर रिवॉल्यूशंस हैं उसके बारे में, जैसे white revolution, blue revolution, sericulture के लिए आपका अलग रिवॉल्यूशन है, फिर इसके बाद ब्राउन रिवॉल्यूशन। तो इस तरीके से हमारे बहुत सारे रिवॉल्यूशंस हो रखे हैं अलग-अलग सेक्टर को मजबूत करने के लिए, उसको और स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए, क्योंकि हमारा जो कंट्री है वो एग्रीकल्चर में तो पूरा का पूरा जो आपका नेट सोन एरिया है वो पूरी तरीके से हम लोगों ने कवर कर रखा है, लेकिन हमारे यहाँ की प्रोडक्टिविटी अच्छी नहीं है। और प्रोडक्टिविटी अच्छी ना होने के पीछे बहुत अलग-अलग तरीके के रीज़न है। बहुत सारे साइंटिफिक तरीके से खेती नहीं की जाती है, मैकेनाइजेशन नहीं है, लोगों की उतनी इनपुट नहीं है, लोगों का माइंडसेट नहीं है, लोगों की जो, अ, एटीट्यूड है टुवर्ड्स सबसिस्टेंस के लिए कि खाया पिया पचाया केवल यही है, कॉमर्शियल फार्मिंग के लिए जगह नहीं है। फिर उसके बाद जो है यहाँ पे <clears throat> जो खेती की जाती है वो इंटेंसिव नहीं की जाती है, एक्सटेंसिव एक लार्ज स्केल पे नहीं की जाती है। फिर उसके बाद भाइयों का झगड़ा बहुत है, मतलब लैंड एलियनेशन, पता चले चार एकड़ की, अ, ज़मीन थी पिताजी की, चार बच्चे थे, सबके एक एक एकड़ हो गए, किसी ने कुछ और करना है, किसी ने मुर्गी फार्म खोलना है, किसी ने अपना गेहूँ बोना है, किसी ने शुगर केन बोना है। तो इस तरीके से हमारा जो लैंड एरिया है वो बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड हो जाता है। इस तरीके की बहुत सारी प्रॉब्लम्स है जिसकी वजह से हमारा जो एग्रीकल्चर है वो बहुत ही पीछे है। लेकिन यहाँ की इनकम को बढ़ाने के लिए सरकार ने क्या किया, सरकार ने कहा आप एग्रीकल्चर करिए ही करिए, लेकिन आप पशुपालन करिए, एनिमल हस्बेंड्री करिए। इस एनिमल हस्बेंड्री को सरकार ने बढ़ावा देने के लिए, सरकार ने बढ़ावा देने के लिए क्या किया कि अलग-अलग तरीके के रिवॉल्यूशन को प्रमोट किया। इससे क्या हुआ, एक तो हमारी नंबर वन, एक तो हमारी नंबर वन की इनकम जो सोर्स थी, जो इनकम सोर्स थी किसकी, फार्मर की, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई।
नंबर टू, हम लोग वर्ल्ड में नए नए तरीके से जाने जाने लगे, जैसे हम लोग जाने जाने लगे मीट के लिए, एग के लिए, इसके अलावा फ्रूट्स के लिए, फ्रूट्स के लिए, फिर उसके बाद रेशम के लिए, जो आपका सिल्क होता है रेशम के लिए, और भी बहुत तरीके की चीज़ें जहाँ पे हम लोग वर्ल्ड में आज बहुत ज़्यादा हाई स्केल पे प्रोडक्शन कर रहे हैं और इस वजह से हम लोग वर्ल्ड में काफ़ी अच्छी रैंक होल्ड कर रखे हैं। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, जो इंपॉर्टेंस है, आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा ये सब चीज़ें। तो हम लोग ज़रा शुरू करते हैं number one, operation flood. Operation flood, operation flood मतलब, मतलब कि white revolution. अब ये white revolution, ऑपरेशन फ्लड नाम से ही पता चल रहा है किसके लिए होगा, मिल्क प्रोडक्शन के लिए, मिल्क प्रोडक्शन के लिए, दूध के लिए। अब यहाँ पे जो आपके, अ, मिल्क प्रोडक्शन है वो स्टार्ट की गई थी, मतलब जो इंक्रीज है वो स्टार्ट की गई थी वर्गीस कुरियन के द्वारा। वर्गीस कुरियन नाम याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में नाम याद रखिएगा, वर्गीस कुरियन के बारे में। अब जैसे सबने नाम सुना होगा अमूल का, अमूल का नाम सुना होगा, ये कहाँ पे है बताइए? गुजरात। यहाँ से इन्होंने अमूल, एक्चुअली अमूल जो है वो पहले तो प्राइवेट थी, लेकिन आज की डेट में अब क्या हो गई है, कोऑपरेटिव हो गई है। कोऑपरेटिव सब लोगों ने पढ़ा होगा कोऑपरेटिव। अच्छा ये बताइए कितने लोग बता सकते हैं कि पॉलिटी में कोऑपरेटिव के लिए कौन सा आर्टिकल है, कौन से आर्टिकल है? क्या कोऑपरेटिव फंडामेंटल राइट है? है, यस, आर्टिकल 19। क्या ये डीपीएसपी है, राज्यों के नीति निर्देशक तत्व? बताइए, 43B। तो जरा ध्यान रखिएगा क्या चीज़ है कोऑपरेटिव और किस तरीके से बनता है, फंडामेंटल राइट क्या है। कोऑपरेटिव एक कॉन्स्टिट्यूशनल पार्ट है, कॉन्स्टिट्यूशनल है, ठीक है, तो ये ध्यान में रखिएगा। अच्छा, ये तो कोऑपरेटिव बारे में बात की थी, हम लोग बात कर रहे हैं IndianGeography की, ऑपरेशन फ्लड की। तो जो ऑपरेशन फ्लड है ये बेसिकली वर्गीस कुरियन के द्वारा स्थापित किया गया था, ये कोऑपरेटिव सोसाइटी के फॉर्मेट में, और ये डेवलप करने के लिए, मतलब white revolution. अच्छा एक चीज़ बस आप ध्यान रखिएगा कि कोई भी रिवॉल्यूशन जो हमें डेवलप करना है उसके डेवलप करने के लिए हमेशा कोई ना कोई एक बोर्ड जरूर बनाया जाएगा, बोर्ड। और इसीलिए ये जो ऑपरेशन फ्लड है या white revolution है, इसके लिए एक बोर्ड बनाया गया था जिसका नाम है नेशनल डेयरी डेवलपमेंट National dairy development board, national dairy development board. अब ये जो नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड है, इसके लिए ऑब्जेक्टिव जो रखा गया वो ऑब्जेक्टिव जरा देख लेते हैं क्या क्या ऑब्जेक्टिव है, और ये ऑब्जेक्टिव white revolution के, white revolution को बढ़ाने के लिए क्या क्या किए गए थे। तो चलिए देखते हैं white revolution के बारे में, white revolution में क्या क्या किया गया। देखिए, हम लोग बात कर रहे हैं white revolution की, हम लोग बात कर रहे हैं white revolution, सफ़ेद क्रांति, दूध की क्रांति। तो इसके आगे सबसे पहले हम लोग ऑब्जेक्टिव देखें कि ऑब्जेक्टिव क्या क्या है। तो नंबर वन, आप क्या कर रहे हैं, मिल्क का प्रोडक्शन कर रहे हैं, मिल्क का प्रोडक्शन कर रहे हैं तो नो डाउट सबसे पहले आप क्या करेंगे, मिल्क के लिए पेरिशेबल आइटम है। मिल्क एक कैसी आइटम है, पेरिशेबल मतलब जल्दी ख़राब हो जाने वाली पेरिशेबल आइटम है। तो इस वजह से इसका मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा करना पड़ेगा। उस मैनेजमेंट के लिए हमारे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या बनेगी, ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन करना, फिर उसके बाद मिल्क का प्रोडक्शन करना, फिर मिल्क के प्रोडक्शन के साथ साथ मिल्क का स्टोरेज करना, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारे यहाँ जो प्रोडक्शन होती है, हम लोग प्रोडक्शन ये किसकी बात कर रहे हैं, किसी भी क्रॉप की, हम लोग किसी भी क्रॉप की प्रोडक्शन जो कर रहे हैं वो बहुत ही हाई है, बहुत ही हाई है, लेकिन फिर भी मार्केट में बीस रुपए किलो आलू क्यों ही मिलता है? वो इसीलिए क्योंकि हमारे यहाँ स्टोरेज फैसिलिटी अच्छी नहीं है, स्टोरेज बहुत ही ख़राब है, इस वजह से आलू का दाम जो है हमेशा बीस रुपए किलो बना रहता है। इस वजह से हम ये रीज़न यहाँ पे है, स्टोरेज में है। तो सेम काम यहाँ पर भी है, मिल्क जो कि स्टोरेज, अब जैसे आलू तो चलिए ठीक है, चार किलो आलू में एक किलो आलू ख़राब मिला दिया, पता नहीं चला, अगले बार आप उस दुकानदार के पास नहीं जाएंगे। लेकिन यहाँ क्या है, ये तो हमेशा दूध उबाला आपने फट गया, बस कहेंगे आप मैं पैसा नहीं दूंगा। तो ये वाली जो चीज़ है ये नहीं होनी चाहिए। इसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट जो ऑब्जेक्टिव था इसीलिए है कि स्टोरेज, इसका प्रोडक्शन, इसका ट्रांसपोर्टेशन और साथ में प्रोक्योरमेंट, प्रोक्योरमेंट उठा करके ले आना। अब ग्वाला कहीं से दूध उठा कर लाएगा ही ना, बीच में पानी डालेगा ही, तो ये उनके, ये उनके एटीट्यूड में है पानी डालना, वो उसके बिना उनका खाना नहीं हजम होगा। अब देखिए, जैसे सेकंड ऑब्जेक्टिव है कैटल, जो आप कैटल है, कैटल क्या है, जो आपकी गाय भैंस जो भी आप ले रखे हैं, तो कैटल के लिए एक तो फूड बनाना, फूड मतलब फॉडर, कितने लोग को इनका नाम ध्यान करके, मतलब ये फॉडर चीज़ देख करके कितने लोगों को चारा घोटाला का मामला याद आ जाता है, बताइए। चारा घोटाला जितने बिहार वाले होंगे सबको चारा घोटाला जरूर याद आ जाता होगा, बहुत ही पावरफुल पॉलिटिशियन थे। तीसरा नंबर हमारे कैटल के अलावा इसके बाद हम लोग का जो आ, मतलब इनका जो ऑब्जेक्टिव था वो था वाइड वैरायटी ऑफ फूड बनाना, wide variety of food product, variety of food product. अब wide variety of food product का क्या मतलब है, अब दूध है, दूध, दूध के अलावा क्या बनेगा, इससे बटर बनेगा, मक्खन बन जाएगा, इसके अलावा चीज़ बन जाएगी, डोमिनोज वाले लोग अपना नया पिज़्ज़ा बना सकेंगे, इसके बाद पनीर बन जाएगा, पार्टी में आप जाके खा सकेंगे। तो ये वाली जो चीज़ है मैक्सिमम, तो इस तरीके से बहुत सारा कर्ड भी बन जाएगा, फिर उसके बाद मट्ठा बन जाएगा, फिर बहुत तरह की चीज़ें होती हैं, आप लोग जानते ही होंगे, बहुत लोग के मुंह में पानी भी आ गया होगा। तो ये है वाइड वैरायटी ऑफ फूड। इसके अलावा मार्केट का मैनेजमेंट, क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है, मार्केट का मैनेजमेंट, कि किस तरीके से मार्केट को मैनेज किया जाए कि आप जो दूध है उसके लिए आ, मतलब जो ट्रांसपोर्टेशन है और साथ में इन दोनों के बीच में मैनेजमेंट है वो पूरी तरीके से अच्छे तरीके से बना रहे हैं। नेक्स्ट हमारा जो ऑब्जेक्टिव था वो है हमारे कैटल की ब्रीड। पता चले आप जो है कैटल ऐसी ले आ रखे हैं जो दो किलो भी दूध नहीं दे रही है और खाने पिलाने के लिए उसमें आपका खर्चा ही पूरा निकल जा रहा है। अल्टीमेटली क्या करेंगे आप, फेंक देंगे, फिर उसके बाद गौ हत्या के जुर्म में आपको गौ हत्या के जुर्म में आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तो ये चीज़ ज़रा बच के रहिएगा इससे, ठीक है। तो ये हमारे कैटल ब्रीड, उनके हेल्थ के लिए और उनके मतलब एक तरीके से और अच्छा उनको ट्रीटमेंट देने के लिए ये सब ऑब्जेक्टिव रखा गया था कि ठीक है चलिए ये काम किया जाएगा। नेक्स्ट है हमारे कि इनको, इनके लिए artificial insemination, artificial one second, artificial artificial insemination insemination. अब आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन क्या होता है, जैसे हमारे यहाँ होता है ना सरोगेसी, टेस्ट ट्यूब बेबी, ये सब जितने होते हैं, उसी तरीके से यहाँ पर भी क्लोन तैयार किया जाता है विथ, यहाँ पे इस कॉन्सेप्ट आता है स्टेम सेल का। जरा इसका ध्यान रखिएगा, स्टेम सेल बहुत ही ज़्यादा मैं कहूँगा एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको जरा ध्यान रखिएगा, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको अच्छे से पढ़िएगा। ये आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन और ये जितने भी हमारे टर्म हम लोगों ने देखे हैं ये सारे के सारे ऑब्जेक्टिव थे ऑपरेशन फ्लड के दौरान। अब देखते हैं जरा, अब देखते हैं जरा कि किस तरीके से, किस मैनर में इनका इंप्लीमेंटेशन हुआ, मैनर ऑफ इम्प्लीमेंटेशन, किस मैनर में इम्प्लीमेंटेशन किया गया था, ये जो इम्प्लीमेंटेशन का तरीका था उसमें इन्होंने क्या-क्या किया। अब जो इम्प्लीमेंटेशन का तरीका था इसमें तीन फेज थे, फेज़ वन, फेज़ टू और phase three. Phase three, phase one में जो किया गया शुरुआती टाइम पे कि आपके कुछ इलाके में ही किए गए थे और ये कुछ इलाके थे टेन स्टेट, टेन स्टेट। कोशिश ये की गई थी ये कॉस्मोपॉलिटन सिटीज़ के पास रहें, कॉस्मोपॉलिटन सिटीज़ के बारे, सिटीज़ के पास में रहें। नेक्स्ट इसी एरियाज़ को एक्सटेंड किया गया था। फिर उसके बाद आपके कर्नाटक और जितने भी आसपास के नेबरिंग स्टेट थे, जैसे कर्नाटक हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, राजस्थान हो गया, इस इलाके में इसको एक्सटेंड किया गया था। फेज़ थ्री में ये कोशिश की गई थी मैक्सिमम स्टेट जो है वो इस चीज़ को प्राप्त कर लें, मतलब मैक्सिमम स्टेट में ये इम्प्लीमेंटेशन हो जाए। तो ये थी मैनर ऑफ इम्प्लीमेंटेशन कि किस तरीके से ये इम्प्लीमेंटेशन की जाए।
अब इसको देखते हैं कि इन्होंने क्या सक्सेस, क्या अचीवमेंट हासिल किया। नंबर वन बताइए, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या हुआ? हम लोग मिल्क प्रोडक्शन में नंबर वन बन गए। मिल्क के प्रोडक्शन में हम लोग वर्ल्ड में, संसार में number one position, first position पे आ गए। इसके अलावा क्या हुआ? इसके अलावा हम लोगों ने, अच्छा यहाँ पे तीन गुना हमारी मिल्क की प्रोडक्शन हो गई थी, थ्री टाइम्स ज़्यादा हम लोगों ने अपनी मिल्क की प्रोडक्शन को लगभग लगभग कर दिया था। इसके अलावा सबसे इम्पॉर्टेंट हमारे यहाँ के एम्प्लॉयमेंट, एम्प्लॉयमेंट, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हो गया था। लोगों को दिखा कि भाई ऐसा है, नए तरीके की इंडस्ट्री सेटअप हो गई, जैसे मदर डेयरी, मदर डेयरी हो गई, या फिर या फिर जितने लोग भी देखे होंगे दूध लेने जाते होंगे अलग अलग तरीके के, हर स्टेट में इनफैक्ट अलग अलग ब्रांड आती है। जैसे अगर आप यूपी एरिया में आते हैं वहाँ पराग वगैरह मिल जाती है, अगर आप दिल्ली साइड में रहें तो वहाँ पे अलग अलग तरीके की वैरायटी है। देखिए मैं भी नाम भूल गया हूँ। तो ये एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीका है। इसके अलावा, इसके अलावा आपकी जो सक्सेस थी वो सबसे ज़्यादा सबसे इम्पॉर्टेंट जो मैं सक्सेस कहूँगा वो सक्सेस ये है कि ये ग्रीन रिवोल्यूशन से इनफैक्ट इसको अलग भी करता है यही सक्सेस। इसमें क्या होता है कि आपके पास मान लीजिए फॉर्म है या फॉर्म नहीं है, ये दोनों लोगों को इसने बेनिफिट दिया। इसमें ऐसा कुछ नहीं था जैसे ग्रीन रिवोल्यूशन में था ना, जिसके पास जितनी ज़मीन उतना ज़्यादा मुनाफा। यहाँ पर तो सारा का सारा खेल है एनिमल में, यहाँ पर सारा का सारा खेल है एनिमल में। तो ये जो एनिमल है ये बताएगा कि कितना पैसा किसको क्या मिलना है, ना कि ज़मीन। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट मैं कहूँगा कि किसी भी तरीके की इसने, किसी भी तरीके की इसने डिस्पैरिटी नहीं ले आई, किसी भी तरीके की इसने डिस्पैरिटी नहीं ले आई, ठीक। तो ये सक्सेस का सबसे मैं कहूँगा इंपॉर्टेंट तरीका था। इसके अलावा इसने रिसर्च के लिए एक नए एरियाज दे दिए, फिर उसके बाद एनिमल के लिए, एनिमल के लिए नई ब्रीड को डेवलप करने के लिए एक नया साइंस, साइंटिस्ट को जो है एक नया एरिया दे दिया। क्रॉस ब्रीडिंग के लिए, क्रॉस ब्रीडिंग के लिए एक नए, क्रॉस ब्रीडिंग के लिए नए चैलेंजेस दे दिए गए। तो ये सारे जो तरीके थे आपके वो काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट था। और साथ में हमारा नंबर सिक्स पे साथ हमारा, हमारा जो मिल्क प्रोडक्शन है, मिल्क जो आ, मतलब मिल्क का एक्सपोर्ट जो है हम लोग काफ़ी ज़्यादा करने लगे to the western world, western world. Although वहाँ पर उतनी ज़रूरत नहीं है क्योंकि वहाँ पर भी आपके डेनमार्क वगैरह वाले इलाके हैं, अर्जेंटीना है, ये लोग काफ़ी अच्छा मिल्क प्रोडक्शन, मीट ये सब करते हैं, लेकिन हम लोग भी काफ़ी ऊपर हैं यहाँ पे, हम लोग इनफैक्ट नंबर वन पे आ जाते हैं। अगर हम लोग बात करते हैं प्रॉब्लम की, what are the problems milk के लिए, white revolution के लिए अगर प्रॉब्लम्स क्या क्या हैं तो बताइए। सबसे पहला, सबसे पहली इंपॉर्टेंट यही है मैनेजमेंट। मैनेजमेंट अच्छा नहीं होगा दूध फट जाएगा, आप दुकानदार को बोलेंगे मैं पैसे नहीं दूंगा, अगले दिन उसके यहाँ से लेने नहीं जाएंगे। नेक्स्ट, मतलब ये मैनेजमेंट किसके लिए हो जाएगा, एक तरीके से रिमोट एरियाज़ के लिए, रिमोट एरियाज़ के लिए वहाँ पे ही सबसे प्रॉब्लम हो जाएगी। नेक्स्ट जो इम्पॉर्टेंट चीज़ होगी वो होगी market facilities. Market facilities, market में किस तरह की फैसिलिटीज़ हैं, क्या वो पूरा का पूरा दूध ख़त्म हो पा रहा है, ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर कैसा है। तीसरा एक सबसे इंपॉर्टेंट है कि एनिमल की हाइजीनिक कंडीशन, एनिमल को किस इन्वायरमेंट में रह रहे हैं, मतलब जो भी इसकी हाइजीनिक कंडीशन होगी, अगर ये अनहाइजीनिक होगा तो दूध भी इसका ख़राब होगा। जैसे कई बार होता है ना यूरिया वगैरह डाल देते हैं तो इससे क्या होता है आपके डाइजेशन में प्रॉब्लम आ जाती है, अलग तरीके की स्मेल आने लगती है, तो ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक होती है। इसके अलावा भी बहुत सारे प्रॉब्लम है, आप लोग सोच सकते हैं, सोचिएगा इस प्रॉब्लम को, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। हाँ, तो बात करते हैं ज़रा नेक्स्ट हमारे रिवोल्यूशन की। नेक्स्ट रिवोल्यूशन है हमारा ब्लू रिवोल्यूशन। पेन क्यों नहीं, हाँ, blue revolution, blue revolution, blue revolution. अभी जो ब्लू रिवोल्यूशन है, नाम से इससे पता चल रहा है आज ब्लू है, पानी पानी, तो ये पानी पानी जो है मतलब यहाँ पे जो आपकी फिशिंग कल्चर है, जो फिशिंग कल्चर है वही आपका यहाँ पे डेवलप करने की कोशिश की जा रही है। अब जरा फिशिंग कल्चर के बारे में बात हो ही रही है तो एक बार जरा हम लोग ये देखते हैं कि हमारा जो इंडिया है, suppose this is our India, एक स्कीमेटिक है बस, suppose this is our India, this is India. अब ये बताइए, ये पूरा इलाका, ये पूरा इलाका, ये पूरा इलाका किस चीज़ से ढका हुआ है? पूरा का पूरा ओशियन है, पूरा का पूरा ओशियन है। अब ये जब पूरा का पूरा ओशियन है तो यहाँ पे जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ्स होंगी, बात किए थे हम लोग ओशियनोग्राफी में, ओशियनोग्राफी में क्या थी ओशियंस में, ओशन में जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ होती हैं, क्या वहीं पे आपकी मछलियाँ और जितनी भी मिनरल्स पाए जाते हैं वही मिलते हैं कॉन्टिनेंटल शेल्फ पे। अब कॉन्टिनेंटल शेल्फ इंडिया में दो है, एक तो है आपका वेस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट, और एक दूसरा है ईस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट। अब जो आपका वेस्टर्न घाट है, यहाँ पे कॉन्टिनेंटल शेल्फ कैसा है, कैसा है कॉन्टिनेंटल शेल्फ बताइए। यहाँ पे जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ है वो आपका ब्रॉड मिलता है, ब्रॉड, और यहाँ पे शैलो, शैलो, अरे ये है ना डीप में जाएगा, इस तरीके से ब्रॉड बनता जाएगा। तो जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ है ये आपका यहाँ पे ब्रॉड बनता है, बट यहाँ पे शैलो बनती है, शैलो बनती है। तो ये जो ब्रॉड बनने के कारण यहाँ जो आपकी मछलियों का प्रॉस्पेक्ट्स है वो बहुत ज़्यादा है, और ये बहुत ज़्यादा का मतलब 50% ऑफ इंडियाज टोटल प्रोडक्शन है, और जो शैलो है वो करीब करीब 23-24% दे देता है total production of fish, fish का टोटल प्रोडक्शन। अभी रिसेंट में देखिए एक न्यूज़ आई हुई है कि आपके गोवा में, गोवा में बहुत तरीके के मतलब बहुत से लोग हैं जो मछलियों को खाने के बाद जो है उनमें कैंसर रोग मिला है। ज़रा इसके बारे में न्यूज़ में पढ़िएगा आप लोग, क्या चीज़ है, कैसे हुआ, आंध्र प्रदेश की फ़िश में ऐसा क्या होता है या लोग यहाँ पे क्या कर देते हैं कि कैंसर उत्पन्न हो जा रहा है, अमोनिया की यूज़ किस तरीके से, किस तरीके से मेटाबॉलिज्म को, मेटाबॉलिज्म को रोकने में किया जाता है, ये सब ज़रा चीज़ें आप लोग पढ़िएगा। न्यूज़ की चीज़ है, करंट अफेयर्स है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है मैं कहूँगा, ठीक है। अब इसके अलावा, इसके अलावा क्या इंडिया में बहुत सारी नदियां हैं? इंडस, सतलज, ब्रह्मपुत्र, ये सब बहुत सारी हैं, ब्रह्मपुत्रा इधर आ गई, गंगा सिस्टम पूरा इधर फैला हुआ है, महानदी इधर है, नर्मदा हो गई, और इस तरीके से बहुत सारी रिवर्स फैली हुई हैं। यहाँ पे साउथ में लाइन से कितनी सारी रिवर्स हैं। तो ये जो इनलैंड ड्रेनेज है, जो आपकी इनलैंड ड्रेनेज है, ये भी कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा फिश को, फिश प्रोडक्शन के लिए इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट। जैसे आप लोगों ने पढ़ा होगा dolphin, Gangetic dolphin, Gangetic dolphin, Gangetic dolphin, ये इंट्रोड्यूस की गई है कहाँ? इलाहाबाद। इलाहाबाद न्यूज़ है, करंट अफेयर्स अगेन, इसको ज़रा ध्यान में रखिएगा सब चीज़ें, ठीक है। एक्चुअली ये गंगा में ही की गई हैं, गंगा नदी में। तो अब जो ये हमारा ड्रेनेज सिस्टम है, इसके अलावा बहुत सारे आर्टिफिशियल पॉन्ड, तालाब बनाए जाते हैं, वहाँ पे लोग रखते हैं मछलियों को। और उसके बाद पैडी कल्टीवेशन, जब पैडी कल्टीवेशन होती है तो उस समय जब भर दिया जाता है पानी से पूरा, जो फील्ड होती है उसको पानी से जब भर दिया जाता है तो उसमें मछलियाँ आ जाती हैं, फिशेज आ जाते हैं, तो इसको भी पकड़ पकड़ के लोग खाने लगते हैं, मतलब फिशिंग कल्चर होती है, फिशी कल्चर होती है। तो ये तो ये समझ में आ गया कि इंडिया में जो फिश है वो बहुत ही ज़्यादा प्रिवेलेंट है, लोग खाने में भी पसंद करते हैं और लोग पकड़ने में भी पसंद करते हैं। तो यहाँ पे इसलिए जो आपका, और वर्ल्ड में इसकी डिमांड तो पूरी की पूरी है ही, वर्ल्ड में पूरी अच्छी खासी डिमांड है फ़िश की। फ़िश में बहुत सारे आपके एक तरीके से कह लीजिए कि सब, मतलब इनफैक्ट हर चीज़, हर रोग का उपचार फ़िश। जो लोग नहीं खाते हैं मत खाइए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हाँ हर रोगों का उपचार फ़िश में है। तो मैंने आप लोगों को क्या बोला था, जब भी गवर्नमेंट किसी भी रिवॉल्यूशन को एक्सटेंड करेगी, इस्टेब्लिश करेगी, किसी भी रिवॉल्यूशन को प्रमोट करेगी, उसके लिए क्या करेगी, एक बोर्ड बना देगी। यहाँ पर भी वही काम हुआ, यहाँ पर भी एक बनाया गया fish, fish farmer development, fish farmer development board. अब ये जो फिश फार्मर डेवलपमेंट बोर्ड बनाया गया, इसके लिए भी अगेन ऑब्जेक्टिव यही रखा गया कि आप एक काम करिएगा, क्या काम करेंगे, एक नंबर वन, पहली बात तो आप टेक्नोलॉजी बनाएंगे, टेक्नोलॉजी, ठीक है, टेक्नोलॉजी बनाएंगे और उस टेक्नोलॉजी के सहारे मछलियों को कैसे पकड़ना है ये सारी चीज़ें आप देखेंगे। नंबर टू, पॉल्यूशन, जो कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, इस चीज़ को दूर करना, ताकि दूर करने के बाद जो फिशिंग होगी बहुत अच्छे से होगी। इसके अलावा फिशिंग के, इसके अलावा फिशिंग के स्टोरेज सिस्टम पे आप वर्क करेंगे, क्योंकि अगेन मछलियों एक पेरिशेबल आइटम है, दो दिन बाद जो लोग खाते हैं, बताइए दो दिन बाद कभी खाने लायक रहती हैं क्या? सब लोग यही चाहते हैं सामने सामने एकदम जो हो फ्रेश हो। तो ये जो चीज़ है फिशिंग के लिए, तो ये जो टेक्नोलॉजी थी, मतलब ये जो, अ, ऑब्जेक्टिव थे वो इस तरीके के थे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा इस तरीके से बनाए गए थे। एक सेकेंड, अच्छा एक छोटा सा फैक्ट आप लोग ज़रा ध्यान रखिएगा, आंध्र प्रदेश का एक ज़िला है नेल्लोर, नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट आंध्र प्रदेश। ये इंडिया में मतलब एक श्रिम्प कल्चर, श्रिम्प मतलब क्या होती है, जो आपके घोंघा होते हैं ना, इस तरीके से मान लीजिए घोंघा है, इसके ऊपर एक जो कवच लगी होती है जिसके अंदर सब घुस जाते हैं, यही होता है श्रिम्प। जो आपका श्रिम्प कल्चर है, श्रिम्प कल्चर मतलब एनीथिंग रिलेटेड विद जो आपकी फिश के ऊपर जो भी इसके कवरेज होती है, ये जो श्रिम्प है, जो श्रिम्प कल्चर में ये टॉप, टॉप मोस्ट पोजीशन पे होल्ड करता है। तो अब जरा बात कर लेते हैं हम लोग जरा क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं फिशिंग के लिए। फिशिंग के लिए एक तो number one, number one pollution. Pollution इतना ज़्यादा हो गया है जिसके कारण से फिश जो होती हैं, मछलियाँ जो होती हैं, वो मर जा रही हैं। मर जाने के कारण जो है आपकी गंदगी है, गंदगी के कारण बहुत सारे जैसे केमिकल पॉल्यूटेंट्स आ जाते हैं, फिर उसके बाद जनता भी जा करके वहाँ पे अपने पशुओं को नहला देती है, और भी तमाम तई कई तरीके की चीज़ें जिसके कारण से जो आपका, अ, जो भी इन वाटर है वो बहुत ज़्यादा पॉल्यूट हो गया, जिसके कारण से मछलियाँ मर जा रही हैं। सेकंड है आपका, सेकंड है आपका मछली पकड़ने के लिए tool, tool to catch fish, tool to catch fish. मछलियों के लिए पकड़ने के लिए जो इक्विपमेंट्स हैं, जो भी, अ, टूल्स हैं, वो हमारे पास अच्छे नहीं हैं, पुअर क्वालिटी के हैं। इस वजह से जो मछलियाँ होती हैं वो हमारे मतलब, अ, पूरी तरीके से हम लोग अच्छे तरीके से उसका यील्ड एक्सप्लॉयटेशन, मतलब हम चीज़ों को जो है पूरी तरीके से, अ, नहीं यूज़ कर पा रहे हैं। अच्छा, एक चीज़ होती है क्रॉलर, क्रॉलर जरा इसके बारे में देखिएगा, क्रॉलर क्या होता है, इंडिया और श्रीलंका के बीच में ऐसी क्या दिक्कत है जिसके कारण से इन दोनों के बीच के रिलेशन जो है ख़राब होते जा रहे हैं, जरा ध्यान रखिएगा। और जरा क्रॉलर को ध्यान में रख करके पढ़िएगा इंडिया और श्रीलंका के बीच में रिलेशन। अच्छा, इसके बाद जो प्रॉब्लम है, जो पैडी कल्टीवेशन हो रही है वहाँ पे, वहाँ पे पैडी कल्टीवेशन अब धीरे-धीरे कम होती जा रही है। क्यों? रीज़न अर्बनाइजेशन, अर्बनाइजेशन या फिर इंडस्ट्रियलाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन। तो ये सारी जितनी भी चीज़ें हैं पैडी कल्टीवेशन में जो आपकी ख़त्म होती जा रही हैं, ये वाली जो चीज़ है, और साथ में आपकी मानसून की डिपेंडेंसी के कारण से जो पानी है, साउथ में जो रिवर्स होती हैं वो रेन फेड होती हैं, सब लोग जानते हैं रेन फेड, पानी ख़त्म, मछली ख़त्म, मछली ख़त्म, लोगों के हाथ से पैसा ख़त्म। तो ये जो चीज़ है ये बहुत बड़ी चीज़ है। नेक्स्ट प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ का जो आपका स्टोरेज सिस्टम है, स्टोरेज सिस्टम वो सही नहीं है, ट्रांसपोर्टेशन वो सही नहीं है। अब जैसे क्या है, अभी मैंने आप लोग को जो न्यूज़ बोला है पढ़ने को, जहाँ पे जैसे गोवा है, गोवा गोवा में क्या होता है कि जब एक निश्चित समय होती है, मतलब जो आपका नवंबर का टाइम होता है, उस दौरान जो है, उस दौरान जो है मछलियाँ नहीं पकड़ी जाती हैं। मतलब जो ऑटम का सीजन होता है, ऑटम का सीज़न नहीं, नहीं ऑटम का सीज़न नहीं, आ, मतलब ये जो टाइम होता है इस दौरान जो होती है गोवा में मछलियाँ नहीं पकड़ी जाती हैं। अब इस दौरान क्या होता है कि आपके, आपके इधर से मछलियाँ, आंध्र प्रदेश के साइड से मछलियाँ गोवा को जाती हैं। अब यहाँ से जब मछलियाँ जाएंगी, नो डाउट पेरिशेबल आइटम है, इस वजह से क्या होगा, मछलियों के ख़राब होने का डर रहेगा, इसलिए मछलियों के ऊपर एक लेयरिंग कर दी जाती है, जिसके कारण से मछलियाँ यहाँ से वहाँ जाती हैं और उनका मेटाबॉलिज्म बहुत ही कम हो जाता है बिकॉज ऑफ अमोनिया डिसइनफेक्टेंट। तो ये यूज़ किया जाता है, जिसके कारण से जो है यहाँ पे मछलियाँ नहीं आती हैं, बट यहाँ पे कैंसर के रोगी उत्पन्न होते जा रहे हैं, क्योंकि जो ये डिसइनफेक्टेंट यूज़ किया जा रहा है वो कार्सिनोजेनिक यूज़ किया जा रहा है। ठीक है, तो ये सारी प्रॉब्लम्स हैं जिसके कारण से हमारा जो ब्लू रिवोल्यूशन है वो पूरी तरीके से सक्सेसफुल नहीं हो रहा है। लेकिन सक्सेसफुल रेट की मैं बात करूं तो 0.78 मिलियन पहले था जब ब्लू रिवोल्यूशन नहीं आया था, 78 मिलियन में तब्दील हो गया है। कितना टाइम्स, 100 टाइम्स हमने अपने प्रोडक्शन को बढ़ा लिया है। और ये हमारा जो ब्लू रिवोल्यूशन है काफ़ी ज़्यादा, मैं कहूँगा काफ़ी ज़्यादा ये आ, मतलब वर्ल्ड में अपनी पहचान बना चुका है, वर्ल्ड में अपनी एक पोजीशन अच्छी खासी होल्ड कर लिया है। तो ये जो चीज़ थी, this was all about blue revolution. बाकी मैंने पीडीएफ शेयर किया है, आप लोग पीडीएफ से भी देख सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग ज़रा बात करते हैं, नेक्स्ट हम लोग ज़रा बात करते हैं एक्वाकल्चर की। एक्वाकल्चर, अब जरा देखते हैं एक्वाकल्चर क्या होता है। हाँ तो देखिए एक्वाकल्चर, एक्वाकल्चर में क्या होता है, एक्वाकल्चर का मतलब होता है, जरा देखिए एक्वा और साथ में कल्चर। aqua मतलब ब्लू है पानी पानी, तो पानी में कौन कौन होते हैं, वाटर में कौन कौन होती है? एक है फिश, एक फिशेज होती हैं, इसके अलावा क्रैब और जितनी भी तरीके के प्रॉन हो गई, जब प्रॉन भी हो गई, फिर आपके बहुत सारे मरीन एनिमल्स होते हैं, मरीन एनिमल्स होते हैं। ये सारे लोगों का डेवलपमेंट, इनका प्रोडक्शन, इनका प्रोडक्शन, इनका प्रोडक्शन, ये सारा काम यही एक्वाकल्चर के माध्यम से किया जाता है। तो इसमें बस यही है कि आपके कंट्रोल्ड कंडीशन में हमें किस तरीके की क्या चाहिए, उसके लिए कंट्रोल्ड कंडीशन में हम, अ, जो डिज़ायर्ड प्रोडक्ट्स होते हैं उनको प्रोड्यूस कर रहे होते हैं, प्रोड्यूस कर रहे होते हैं, ठीक है। इसी को बोलते हैं क्या, aqua फार्मिंग, इसी को बोलते हैं aqua फार्मिंग, ठीक है। अगर हम लोग अब टाइप की बात करें एक्वाकल्चर में कि क्या-क्या टाइप होते हैं, तो नंबर वन, एक तो आपका फिशिंग ही हो गई, जो फिश प्रोडक्शन होता है, एक तो वो फिश प्रोडक्शन ही हो जाती है। दूसरी होती है आपकी prawn production, prawn, prawn production हो गई। तीसरी होती है, तीसरी होती है आपकी कि algae culture, algae culture, algae को भी हम लोग उगाते हैं, एल्गी भी। अच्छा, इन्वायरमेंट के लिए ज़रा एक ये बताइए, कितने लोग बता सकते हैं एल्गी किस चीज़ के लिए क्या चीज़ मतलब बताती है, कौन सा पॉल्यूशन बताती है, air pollution, water pollution, noise pollution, कौन सा पॉल्यूशन बताइएगा। और इसके लिए आपको ये ध्यान में रखना चाहिए एल्गी आखिर पाया कहाँ जाता है, पाया कहाँ जाता है, पाया कहाँ जाता है। जो लोग ये जानते होंगे उसके लिए, उनके लिए बहुत ही इजी टास्क है, बहुत ही आराम से आप बता सकते हैं क्या चीज़ है। इसके अलावा, इसके अलावा मल्टी ट्रॉफिक, ट्रॉपिक नहीं ट्रॉफिक एक्वाकल्चर, एक्वाकल्चर मतलब मल्टी ट्रॉफिक का मतलब ये है, ये मान लीजिए आपकी ट्रॉफिक लेवल है, तो एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल के लिए कोई चीज़, जैसे मान लीजिए टॉप की चीज़ है मर गई, नीचे के लिए वो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल बन जाए, तो ये वाली जो चीज़ होती है जो ऊपर से नीचे की ओर रिसाइकल होके आती है, इसी को बोलते हैं, रिसाइकल होके आती है, इसी को बोलते हैं मल्टी ट्रॉफिक एक्वाकल्चर। और लास्ट में एक आ जाता है आपका, लास्ट में एक आ जाता है आपका मैरी कल्चर, मैरी कल्चर, जहाँ पे आपके मरीन एनिमल्स आ जाते हैं। तो इस तरीके से आपके, अम, एक्वाकल्चर, ये छोटा सा टॉपिक जो बचा हुआ था हमारा, ये ख़त्म होता है। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग ज़रा डिस्कस करते हैं, नेक्स्ट टॉपिक हम लोग डिस्कस करते हैं सेरीकल्चर। सेरीकल्चर, एक मिनट बस।
बोलते बोलते मुंह दुख जाता है। सेरीकल्चर का मतलब ये होता है सिल्क फार्मिंग, सिल्क फार्मिंग मतलब सिल्क का प्रोडक्शन, मतलब रेशम का प्रोडक्शन, रेशम का प्रोडक्शन। अभी जो रेशम का प्रोडक्शन होता है ये बेसिकली पांच तरीके के, पांच तरीके के जो आपके वैरायटी ऑफ सिल्क होते हैं, पांच तरीके के वैरायटी ऑफ सिल्क होते हैं। एक होता है, सबने नाम सुना होगा, मलबरी का, एक होती है मलबरी, दूसरी होती है मूंगा, दूसरी होती है मूंगा। इसके अलावा होते हैं आपके ओक्सार, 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 और एक होती है एरी, एरी, और लास्ट में एक होता है ट्रॉपिकल, ट्रॉपिकल सार, ट्रॉपिकल सार। ये है आपका अलग-अलग तरीके के स-, अ, रेशम के कीड़े। अगर हम लोग बात करते हैं प्रोडक्शन की, देखिए ये चीज़ आपकी थोड़ी सी इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाती है क्योंकि ये प्रीलिम्स में भी आपके काम कर जाएगी, कई बार प्रीलिम्स में भी इस तरीके से क्वेश्चन आ जाते हैं। अब जरा प्रोडक्शन की अगर बात करते हैं तो आपका सेरीकल्चर, रेशम जो है सबसे ज़्यादा चाइना और जापान, यहाँ पे सबसे ज़्यादा होता है। इंडिया में तीसरे नंबर पे, इन सब के बाद। अब इंडिया में सबसे ज़्यादा होता है कर्नाटक में, कर्नाटक में ये यहाँ पे सबसे ज़्यादा होता है। इसके बाद आपके, अ, जो प्रोड्यूसर्स हैं वो आपके आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। तो ये वाली जो चीज़ें होती हैं ये होती है मैक्सिमम प्रोडक्शन सिल्क का। लेकिन हम लोग अगर बात करें कि सिर्फ और सिर्फ मुझे मलबरी वाला पता करना है कि कहाँ पे होता है, ये होते हैं हिमालयन स्टेट्स में, ये होते हैं हिमालयन स्टेट्स में, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, तो ये वाले जो इलाके हैं, हिमाचल प्रदेश हो गया, तो ये वाले जो इलाके होते हैं यहाँ पे होता है मलबरी वाला सिल्क। ठीक है, तो एक बार जरा प्रोडक्शन थोड़ी सी रेट के बारे में बता देता हूँ। अगेन ये तीन गुना करीब करीब जो है, अ, इस सेरीकल्चर के बाद जो हमारा सिल्क का प्रोडक्शन है वो हमारा तीन गुना करीब करीब बढ़ गया है। तो ये था अबाउट सेरीकल्चर। बाकी पीडीएफ से आप लोग पढ़ लीजिएगा, मैक्सिमम चीज़ें मैंने कवर ही कर दी हैं, थोड़ा मोड़ा बचा है तो आप वो देख सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा, नेक्स्ट आता है हमारा एपीकल्चर। एपीकल्चर, एपीकल्चर ये बेसिकली किसके लिए होता है? हनी, शहद के लिए, हनी के लिए। तो बस कुछ खास नहीं है, इसको एक चीज़ और ध्यान रखना है, इसको बोलते हैं गोल्डन रिवॉल्यूशन, गोल्डन रिवोल्यूशन। अब देखिए जो गोल्डन रिवोल्यूशन है या फिर, अम, एपीकल्चर है, ये हम लोगों ने बहुत ज़्यादा प्रमोट किया हुआ है। इसलिए प्रमोट किया है क्योंकि एक तो हनी जो होती है, एक तो हमारे यहाँ प्रॉस्पेक्ट बहुत ज़्यादा है इसका, मतलब इसका फ्यूचर बहुत अच्छा है, प्रॉस्पेक्ट बहुत अच्छा है। फिर ये मेडिसिनल पर्सपेक्टिव में भी यूज़ होता है, मेडिसिनल पर्सपेक्टिव में भी यूज़ होता है। तो यहाँ जो चाइना है वो सबसे ज़्यादा लीडिंग प्रोड्यूसर है, मतलब सबसे ज़्यादा प्रोड्यू-, प्रोडक्शन जो है हनी का चाइना में होता है, नेक्स्ट अर्जेंटीना में होता है, इसके बाद हमारे इंडिया में, यूएस में, फिर यहाँ यहाँ पे एटसेट्रा, मतलब यहाँ यहाँ पे सबसे ज़्यादा यही होता है। तो ये था आपका एपीकल्चर, इससे ज़्यादा आपको पूछा भी नहीं जाएगा, आपको पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है। तो ये थे हमारे टोटल, ये थे हमारे टोटल गोल्डन रिवोल्यूशन सेरीकल्चर के लिए और साथ में हमारे ब्लू रिवोल्यूशन। तो आई बिलीव आप लोग को ये समझ में आया होगा। और हमारा नेक्स्ट टॉपिक बनेगा हॉर्टिकल्चर के लिए, तो चलिए फिर हॉर्टिकल्चर भी देखते हैं, ठीक है। चलिए फिर हमारा जो नेक्स्ट, uh, टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो है हॉर्टिकल्चर। हॉर्टिकल्चर, हॉर्टिकल्चर क्या होता है? हॉर्टिकल्चर होती है जितने भी आप प्लांटेशन करते हैं, प्लांटेशन करने का मतलब है, प्लांटेशन करने का मतलब है फ्रूट, फल, फ्रूट, फ्लावर्स, फ्रूट हो गए, फ्लावर्स हो गए, या आपके जितने भी आप कैश क्रॉप उगाते हैं, कैश क्रॉप उगाते हैं, जैसे आपके तंबाकू हो गए, टोबैको, तो ये इस तरीके के जितने भी आपके कैश क्रॉप्स होते हैं ये सारे लोगों को बोलते हैं हॉर्टिकल्चर। हॉर्टिकल्चर के लिए आपने सुना होगा जो क्लाइमेट चाहिए होता है, क्लाइमेट जो चाहिए होता है वो आपका मेडिटेरेनियन टाइप चाहिए होता है। मेडिटेरेनियन मतलब ठंड में बारिश, तो ठंड में जो बारिश होती है वैसी जो क्लाइमेट चाहिए होती है मेडिटेरेनियन, ये आपको जनरली मिल पाती है आपके हिमालयन रीजन में, ये आपके हिमालयन रीजन में मिल पाती है। तो ये जो हिमालयन रीजन है, ये जो इलाका पड़ता है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है for the cultivation of horticulture. अब यहाँ पे, अ, हॉर्टिकल्चर की इंपॉर्टेंस को देखते हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी बहुत ज़्यादा फोकस किया हॉर्टिकल्चर को, और इसी वजह से गवर्नमेंट ने एक प्लान निकाला है, नेशनल हॉर्टिकल्चर, हॉर्टिकल्चर मिशन, और इसके तहत हॉर्टिकल्चर को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया गया। एक बार ज़रा हम लोग स्टेटस देख लेते हैं हॉर्टिकल्चर का कि क्या स्टेटस है, और मैं कहूँगा कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। तो यहाँ पे जो 10% ऑफ ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया, मतलब टोटल क्रॉप्ड एरिया जो हमारा है, इस 10% ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया में टोटल 160 मिलियन टन का 160 मिलियन टन का 160 मिलियन टन का हॉर्टिकल्चर प्रोड्यूस जो होती है वो बनती है, वो तैयार होती है, जो कि वर्ल्ड में सेकंड नंबर पे है। मतलब कि हम लोग जो भी प्रोडक्शन करते हैं वो 10% ऑफ द क्रॉप एरिया में करते हैं और उससे हम लोग 160 मिलियन टन जो है प्रोडक्शन करते हैं और ये हम, हमें अपने आप को सेकंड इन द वर्ल्ड बना के रखा हुआ है। अगर हम लोग बात करें फ्रूट के लिए, फलों के लिए, तो जो हमारे फल वाला एरिया है वो 63 मिलियन टन एरिया, 60 मिलियन टन जो हमारा एक्चुअली प्रोडक्शन है ये हमारा होता है टोटल 5.7 मिलियन हेक्टेयर, 5.7 मिलियन हेक्टेयर एरिया पे, मिलियन हेक्टेयर एरिया पे। और ये हमको, ये मतलब ये हमारा 10% ऑफ वर्ल्ड टोटल प्रोडक्शन बनाता है। मतलब फ्रूट का हम लोग 10% जो है खुद बनाते हैं। वेजिटेबल के बारे में अगर हम लोग बात करते हैं, वेजिटेबल के बारे में अगर बात करते हैं तो वेजिटेबल के लिए हम लोग 125 मिलियन टन जो वेजिटेबल है ये हम लोग 125 मिलियन टन का प्रोडक्शन जो है हम लोग करते हैं 7.8 मिलियन हेक्टेयर ज़मीन पे, हेक्टेयर ज़मीन पे। और ये हमारा थर्टी अराउंड अराउंड साढ़े तेरह परसेंट प्रोडक्शन वर्ल्ड का बनाता है। तो इस तरीके से ये हमारी हॉर्टिकल्चर थी। हॉर्टिकल्चर, अ, जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट मैं कहूँगा कि, अ, प्रोडक्शन है। अच्छा, ये प्रॉब्लम ये पड़ती है कि आखिर हॉर्टिकल्चर अगर इतना ज़्यादा, अ, मतलब, अ, बेनिफिट दे रहा है तो ऐसी क्या प्रॉब्लम है जिसकी वजह से फार्मर हमारे प्रोडक्शन करते नहीं है हॉर्टिकल्चर का? क्या प्रॉब्लम है? तो प्रॉब्लम देखिए, सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यही है पैसा। क्योंकि जो आपकी प्लांटेशन होती है, मतलब जो हॉर्टिकल्चर होती है, वो बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा मैं कहूँगा कैपिटल इंटेंसिव होती है। कैपिटल इंटेंसिव का मतलब ये कि, अ, ये शुरुआती टाइम पे ही बहुत ज़्यादा डिमांड करती है पैसे की। अगर आपके पास रहेगा तब ना केवल आप इम-, अ, उतना इन्वेस्ट करके फिर आप रिटर्न लेंगे। मतलब मैं कहता हूँ कि अगर आप रिटर्न लेना चाहते हैं 10 गुना, ठीक है, अच्छी बात है, बेनिफिशियल है, लेकिन 10 लाख लगाने के लिए, वन टाइम 10 लाख लगाने के लिए वो भी तो होना चाहिए। तो वो फार्मर के पास नहीं है। और फार्मर के दिमाग में कहीं ना कहीं एक चीज़ दबी हुई है कि अगर कल को गेहूँ नहीं उगाएँगे, अगर कल को चावल नहीं उगाएँगे तो खाएँगे क्या।
तो ये जो सबसे इम्पॉर्टेंट मैं कहूँगा कि, अ, सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर की जो बिहेवियर है, जो इनका एटीट्यूड है, और कहीं बहुत कहीं नहीं काफ़ी हद तक सरकार की जो ये नाकामी है कि, अ, राइट टू फूड, मतलब लोगों के पेट तक भोजन पहुंचा पाना, ये नाकामी ही कहीं ना कहीं हमें हमारे जो छिपे हुए पोटेंशियल को, मतलब हमारे छिपे हुए हॉर्टिकल्चर के प्रोडक्शन को ये कहीं ना कहीं दबा देती है। तो इसके लिए आप, अ, as a solution, as a आप रिकमेंडेशन यही कह सकते हैं कि सबसे पहले हमें एक टोटल, अ, मतलब, अ, एक तरीके से कह लीजिए कि हमारा जो पीडीएस है, जो आपका पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, या फिर एक तरीके से फूड की अवेलेबिलिटी है, वो हमें सबसे पहले बढ़ाना होगा। और उस फूड की अवेलेबिलिटी के लिए हमें सबसे इंपॉर्टेंट स्टोरेज सिस्टम बनाना पड़ेगा। लोगों को ये भी बताना पड़ेगा कि ऐसा है, फूड को आप वेस्ट ना करिए। तो इस तरीके से अगर हम लोग फूड पूरे हर एक बंदे तक पहुंचा देते हैं तो नो डाउट हॉर्टिकल्चर सबसे बढ़िया और सबसे बेनिफिशियल इलाका रहेगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए। उस सेक्टर को पूरी तरीके से <coughs> उस पूरे स-, उस सेक्टर से, अ, जितने भी आप, अ, मतलब प्रॉस्पेक्ट्स निकाल सकते हैं उसके लिए और कंट्री को वर्ल्ड में स्थापित करने के लिए। तो ये था हमारे हॉर्टिकल्चर का डिस्कशन। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं जरा पोल्ट्री फार्मिंग, जो आप सिल्वर रिवॉल्यूशन के बारे में देखते हैं। क्या चीज़? पोल्ट्री रिवॉल्यूशन, पोल्ट्री रिवॉल्यूशन या फिर, या फिर सिल्वर रिवॉल्यूशन, सिल्वर रिवॉल्यूशन। अब यहाँ पे पोल्ट्री रिवॉल्यूशन का मतलब यह है चिकन, चिकन प्रोडक्शन या फिर एग प्रोडक्शन। अब बहुत से लोग केएफसी में जाते हैं, केएफसी में जाते हैं चिकन खाने के लिए। अच्छा, केएफसी का पूरा नाम क्या है? किसी ने केएफसी के बारे में इस कहानी पूरी पढ़ी है? जरा कहानी पढ़िएगा केएफसी के बारे में। बहुत ही फेलियर के बाद ये बनी है। अस्सी, अस्सी साल का बूढ़ा आदमी उसने ये बनाया था। तो जरा पढ़िएगा, बहुत ही मोटिवेशनल स्टोरी भी है। आप लोग के UPSC के लिए एक मोटिवेशन भी बन सकता है ये केंटकी फ्राइड चिकन। तो ये जो ची-, केएफसी है, अच्छा देखिए केएफसी का जो कॉन्सेप्ट है वो कहाँ से आया? मुर्गा से आया। मान लीजिए हमारी हेन है, ये इसके पैर हो गए, ये उसकी ऊपर जो कलगी लगी होती है, ये उसकी आँख हो गई, ये उसके फेदर हो गए। तो ये जो आपकी, अ, हेन है, जो मुर्गी है, ये क्या देगी? अंडा, और साथ में अपने आप को भी देगी मीट के फॉर्मेट में। तो ये जो दो चीज़ें हैं, इससे ह्यूमन को क्या मिलेगा? प्रोटीन। इससे ह्यूमन को क्या मिलेगा? प्रोटीन। तो ये जो इतने सारे प्रॉस्पेक्ट्स हैं, मीट, एग, एनिमल हस्बेंड्री, अलग से पैसा, ये कहीं ना कहीं लोगों को एक इम्पॉर्टेंट इलाका दे देती है इकोनॉमी का, इकोनॉमिक स्टेटस को, फाइनेंशियल स्टेटस को सुधारने के लिए एक बहुत ही अच्छा इलाका दे देती है। और इनफैक्ट एक वर्ल्ड वॉच इंस्टीट्यूट है, वर्ल्ड वॉच इंस्टीट्यूट, इन्होंने एक डेटा बताया, इन्होंने एक डेटा बताया सर्वे करके कि 75% ऑफ वर्ल्ड पोल्ट्री मीट और 75% एग जो है इसी तरीके से बनते हैं। मतलब 75% जो मीट है वो मुर्गी फार्म से ही आ रहा है, 70 फार्म जो है वो अंडा जो है मुर्गी फार्म से ही आ रहा है। तो ये जो चीज़ें हैं, ये जो चीज़ें हैं ये कहीं ना कहीं इंडिया को दिखाती हैं, इंडिया के लोगों को दिखाती हैं कि किस तरीक़ा से इंडिया में एक अनटैप्ड पोटेंशियल भरा पड़ा है जिसको कि टैप करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर हम लोग पोल्ट्री की आ, मतलब इंडिया में प्रॉस्पेक्ट्स देखते हैं पोल्ट्री के लिए, तो नो डाउट एम्प्लॉयमेंट जनरेशन है, एम्प्लॉयमेंट देता है बहुत अच्छा। अच्छा, आप लोग के लिए एक बताऊं, छोटा सा फैक्ट है, छोटा सा फैक्ट क्या, बस एक बिहेवियर के मामले में, जितने भी आपको गवर्नमेंट ऑफिसर दिखेंगे, गवर्नमेंट ऑफिसर दिखेंगे, किसी भी कोई भी गवर्नमेंट ऑफिसर हो, ये लोग जब रिटायर हो जाते हैं तो ये कोशिश यही करते हैं एक मुर्गी फार्म खोल लें, एक मुर्गी फार्म खोल लें। अब मुर्गी फार्म क्यों खोल लेते हैं? क्योंकि फील्ड इनके पास पहले से पड़ी रहती है, प्रॉपर्टी इनके पास पड़ी रहती है। मुर्गी फार्म लगाने के लिए 2 से 3 लाख रुपए की आवश्यकता होती है, ये इनके पास पहले से पड़ा होता है। अब ये निकालने के बाद 5 से 6 लाख रुपए आराम से ईजिली निकाल लेते हैं। तो इस वजह से ये एम्प्लॉयमेंट का, मैं कहूँगा ओल्ड एज एम्प्लॉयमेंट के लिए काफ़ी हद तक ये रिस्पॉन्सिबल रहते हैं। एक डेटा है कि 3 मिलियन पीपल जो है वो किसी ना किसी माध्यम से, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली किसी ना किसी माध्यम से ये पोल्ट्री के काम में जुड़े हुए हैं। Next, egg production, meat production, meat production, और ये दोनों के दोनों हमारे इंटरनेशनल ट्रेड के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, इंटरनेशनल ट्रेड के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अब यहाँ पे क्या है, एक डेटा के अनुसार 1970 से 2011 के बीच में जो हमारी पोल्ट्री फार्मिंग है वो 4 गुना बढ़ गई है। जो हमारी पोल्ट्री फार्मिंग है वो करीब करीब 4 गुना बढ़ गई है। और यहाँ पे जो लीडिंग स्टेट है वो है आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल। तो ये जो सारे आपके स्टेट्स हैं वो काफ़ी लीडिंग स्टेट्स हैं, मतलब ये लोग पोल्ट्री को लेके काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं। तो ये सारा कुछ था आपका पोल्ट्री के बारे में। यहाँ पे इन्होंने एक बोर्ड बनाया हुआ था, उस बोर्ड का नाम है central poultry, central poultry development बोर्ड। ये जो बोर्ड है ये अगेन वही सारा इनका काम था कि किस तरीके से रिसोर्स को और ज़्यादा मोबिलाइज़ किया जा सके और कितना ज़्यादा अच्छे तरीके से हम इसके अनटैप्ड पोटेंशियल को निकाल सकते हैं, कैसे हमारे इंडिया में पोल्ट्री को बढ़ाया जाए, कैसे एग सिस्टम को बढ़ाया जाए, मुर्गियों की किस तरीके की क्वालिटी को बढ़ाया जाए। तो ये सारे जो पोल्ट्री रिवोल्यूशन को लेकर के चीज़ें की गई थी वो इस बोर्ड के द्वारा, सेंट्रल पोल्ट्री डेवलपमेंट बोर्ड के द्वारा की गई थी। तो यही सारा था हमारा छोटा मोटा रिवॉल्यूशन। GS के लिए देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इस यही सब क्वेश्चंस है जो आजकल पूछे जा रहे हैं।
So this is all about today's lecture. If you have any doubt you can reach us by using these methods. और अगर कोई डाउट होता है तो आप ईमेल करके हमसे रीच आउट कर सकते हैं, अपने डाउट को पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.